Hello friends, स्वागत करता हूं फिर से आप सभी का अपने चैनल MGyan Hindi में। दोस्तों इससे पहले कि आज के वीडियो में आगे बढ़ूं, अगर आप चैनल पर नए हो तभी चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा लें, क्योंकि आपके इस चैनल पर ट्रेन जुड़ी इन्फॉर्मेशन और इंडियन रेलवे जुड़ी हर लेटेस्ट अपडेट की इन्फॉर्मेशन आपको हमेशा मिलती रहेगी। दोस्तों आप इंस्टाग्राम पर फॉलो कर ले और ट्रेन जुड़ी किसी भी इन्फॉर्मेशन के लिए आप चाहो तो इंस्टाग्राम पर मैसेज कर पूछ सकते हो। दोस्तों आप ट्विटर पर भी फॉलो कर ले, इनके अलावा मेरा और एक चैनल इंडियन ब्लॉगर एम कुमार, जिन पर मैं अच्छे अच्छे ब्लॉग बनाता हूँ, आप चाहो तो नहीं विजिट कर सकते हो, लिंक नीचे है। चल दोस्तों आज की वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आपने थंबनेल में देखा, आज मैं बात करने वाला हूं कि दोस्तों देवघर से वाराणसी के लिए भी दोस्तों एक नई वंदे भारत एक्सप्रेस दोस्तों चलने को तैयार है। तो कब से चलने वाली है देवघर से वाराणसी के लिए दोस्तों वंदे भारत एक्सप्रेस, इसके बारे में आपको आज बताने वाला हूं, साथ ही दिखाने वाला हूं कि दोस्तों क्या कुछ अपडेट और इसकी क्या कुछ है तैयारियां। तो आप वीडियो में शुरू से लास्ट तक बने रहे और वीडियो अच्छे लगे तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर ले। चल दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं सूत्रों के अनुसार देवघर से पंद्रह को वाराणसी जाएगी नई वंदे भारत एक्सप्रेस। तो दोस्तों नीचे देख सकते हैं सूत्रों के अनुसार पांचवी वंदे भारत एक्सप्रेस के इंतजार की घड़ियां काशीवासियों के लिए ख़त्म हो गई है। पंद्रह सितंबर को देवघर से नई वंदे भारत एक्सप्रेस चलकर वाराणसी पहुंचेगी। नॉर्दर्न रेल प्रशासन की सूचना पर कैंट रेलवे स्टेशन प्रशासन ने तैयारियां शुरू कर दी है। पंद्रह सितंबर को तीन ट्रेनें चलेगी, जिसमें दो अन्य वंदे भारत भारत टाटा नगर से भुवनेश्वर और टाटा नगर से पटना शामिल है। वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए प्रधानमंत्री ट्रेनों को हरी झंडी दिखाएंगे। वाराणसी में पाँच अगस्त को वंदे भारत की नई रेक आई थी, जिसको लेकर रोजाना अलग तरह के कयास लगाए जा रहे थे। दैनिक जागरण में बुधवार को वंदे भारत मजबूत करेगी का, काशी विश्वनाथ से देवघर के बाबा बैद्यनाथ धाम का रिश्ता शीर्षक से प्रसारित खबर के बाद कयासों पर विराम लग गया। नॉर्दर्न रेल प्रशासन ने पंद्रह सितंबर को देवघर से वाराणसी के बीच नई वंदे भारत चलाने के लिए तैयारियां शुरू करने के निर्देश भी दे दिए हैं। इसके बाद कैंट रेलवे स्टेशन पर प्रशासन बुधवार से तैयारियों में जुट गया। प्लेटफॉर्म नंबर एक पर वंदे भारत का होगा स्वागत। अपर रेल मंडल प्रबंधक लालजी चौधरी ने बताया कि प्लेटफॉर्म नंबर एक पर ट्रेन का स्वागत किया जाएगा। नई ट्रेन किस प्लेटफॉर्म से चलाई जाएगी, इसको लेकर अभी कोई निर्णय नहीं हुआ है। प्लेटफॉर्म नंबर दस और ग्यारह से चलाने में परेशानी के सवाल पर बोले कि कोई दिक्कत नहीं होगी, हालांकि अंतिम निर्णय नहीं हुआ है। बाकी दोस्तों जो देवघर से वाराणसी और वाराणसी से देवघर जो वंदे भारत चलेगी उनका ट्रेन नंबर भी यहाँ दे दी गई है। यहाँ देख सकते हैं Deoghar Varanasi double two four double nine, उसके बाद वाराणसी से Deoghar double two five double zero, तो ये इनका ट्रेन नंबर होगा। बाकी दोस्तों इसकी साइड में ये समय सारणी दी गई है। अब ये समय सारणी भी यहाँ दी गई है। छः बीस में बजे शाम में वाराणसी से चलकर एक तीस बजे रात में देवघर बाकी जसीडीह पहुँचेगी। उसी तरह फिर तीन पंद्रह बजे देवघर दोपहर में देवघर जसीडीह से चलकर दस बीस बजे रात में पहुंचेगी। तो दोस्तों बाकी ये दी गई है सूत्रों का हवाले से जो दोस्तों यहाँ दी गई है कि देवघर से वाराणसी के लिए पंद्रह को दोस्तों हरी झंडी दिखाएंगे प्रधानमंत्री जो कि और भी दो ट्रेनें पंद्रह सितंबर को है, जो कि दोस्तों टाटा नगर से भुवनेश्वर, बाकी टाटा नगर से पटना के लिए वंदे भारत भी शामिल है, जिन्हें दोस्तों तीन वंदे भारत को पंद्रह सितंबर को बाकी दोस्तों हरी झंडी दिखाई जाएगी वंदे भारत एक्सप्रेस को। बाकी आप हमें अपनी राय बताइए कि देवघर से वाराणसी के लिए वंदे भारत चलने से लोगों को कितनी सहूलियत होने वाली है। आप हमें अपनी राय कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। बाकी अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो भी हम कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और इंडियन रेलवे जुड़ी अपडेट और ट्रेन जुड़ी इन्फॉर्मेशन से जुड़े रहने के लिए आप मेरे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें। साथ ही दोस्तों आप इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पर भी दोस्तों ज़रूर फॉलो कर लें। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में फिर किसी नई अपडेट के साथ। Thank you for watching.